जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका। और जो टॉपिक है वो है कंप्यूटर का ज्ञान, जिसमें 20 प्रश्न आपको पूछा जाता है, जो मैंने सेवांगन पब्लिकेशन से लेकर आया हूँ। और मैं अलग-अलग इसलिए डालता हूँ क्योंकि समय कम लगेगा और कम समय का वीडियो रहेगा तो आप ज़्यादा उसको देखिएगा, और ज़्यादा समय का रहेगा तो वो आपका समय को केवल खाएगा, आप देख नहीं पाइएगा। इसलिए मैं छोटा-छोटा करके पार्ट वाइज डाल रहा हूँ। और एक दिन में आपको एक प्रैक्टिस सेट का पूरा मैं डेढ़ सौ अगर प्रश्न है तो डेढ़ सौ का डेढ़ सौ, अगर एक सौ बीस प्रश्न है तो एक सौ बीस का एक सौ बीस प्रश्न मैं आपको डाल के दे रहा हूँ। अभी तो नए सिलेबस के अनुसार डेढ़ सौ प्रश्न है। चलिए देखते हैं सवाल क्या है। सवाल है, एक जरा मैं देख लूँ, हाँ ठीक है, कि निम्न में से डेटा प्रस्तुतिकरण की कौन सी तकनीक कम से कम वर्णों की संख्या को विशेष रूप से प्रस्तुत करती है। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा, मैं डायरेक्ट आंसर बताते जा रहा हूँ, ऑप्शन नहीं बताऊंगा, ऑप्शन आप देख सकते हैं, option C B C D. B C D code का पूर्ण रूप बाइनरी कोडेड डेसिमल है, ठीक है, binary coded decimal, binary coded decimal है। इसमें डेसिमल संख्या चार अंकों के बाइनरी कोड के रूप में व्यक्त किया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कंप्यूटर का कौन सा भंडारण उपकरण अब अप्रचलित हुआ है, तो इसका आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option A, option A floppy. क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए फ्लॉपी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है कि डॉस का पूर्ण रूप क्या है। तो डॉस का पूर्ण रूप, रूप है disk operating system, disk operating system यानी ऑप्शन सी। चलिए, सूचनाओं का वह समूह जो एक कंप्यूटर को निर्देश करता है क्या कहलाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, प्रोग्राम कहलाता है। दो नेटवर्कों को आपस में जोड़ने वाला कंप्यूटर है, कौन है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, गेटवे। 136 नंबर सवाल है, डैश से आपका कंप्यूटर अन्य कंप्यूटरों से जुड़ सकता है, किससे? तो नेटवर्क इंटरफेस कार्ड से। नेटवर्क इंटरफेस कार्ड NIC एक सर्किट बोर्ड या कार्ड बोर्ड है जो कंप्यूटर में स्थापित किया जाता है ताकि किसी नेटवर्क से इसको जोड़ा जा सके। चलिए आगे देखते हैं। ये जो सवाल है, लोकल एरिया नेटवर्क में निम्न में से किस मद का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा इसका, ठीक है, ऑप्शन बी। चलिए अगला सवाल देखते हैं। गूगल क्रोम में नए टैब को खोलने के लिए हम डैश दबाते हैं, क्या दबाते हैं? तो इसमें हम दबाते हैं सी टी, ठीक है, C T R L plus T, यानी ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए स्पैम किस विषय से संबंधित शब्द है? स्पैम किस विषय से संबंधित शब्द है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, कंप्यूटर से। चलिए, वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया? ये सवाल बनता है। तो इसका आविष्कार किया था आपका टिम बर्नर्स ली ने। ठीक है, टिम बर्नर्स ली ने। चलिए अगला सवाल देखते हैं। आरटीजीएस का पूर्ण रूप क्या है? आरटीजीएस का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option B, real time gross settlement. Real time gross settlement. चलिए, निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके वेब पेजेस का निर्माण किया जाता है? तो इसमें हो जाएगा आपका H T M L. H T M L एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसका पूर्ण नाम होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। चलिए, एप्लीकेशन को छोड़े बिना प्रोग्राम से एग्जिट करना क्या कहलाता है? तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, क्लोज। चलिए, विंडोज यूजर इंटरफेस निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option B, G U I. G U I का अर्थ होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, जो यूजर को आज्ञा देता है कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों से बातचीत करे। चलिए, डैश कमांड होती है जिन्हें सिलेक्ट किया जा सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आइकन। ठीक है, कंप्यूटर के ग्राफिकल यूजर इंटरफेस सिस्टम में आइकन एक छवि है। ठीक है, कुछ अन्य अवधारणा या विशिष्ट इकाई का प्रतिनिधित्व करती है जिन्हें सिलेक्ट किया जा सकता है। टास्क बार डिफॉल्ट रूप डेस्कटॉप के डैश भाग पर स्थित होता है। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, तल या बॉटम। ठीक है, टास्क बार डिफॉल्ट रूप से कंप्यूटर के डेस्कटॉप के तल में स्थित होता है या बॉटम में इसको बोल सकते हैं। एक विंडोज की बोर्ड पर कौन सा बटन चल रहे प्रोग्राम की सहायता पृष्ठ यानी हेल्प पेज को खोलता है? तो इसका आंसर होगा F one, F one. Dash का प्रयोग पैराग्राम के पहले अक्षर को एक से अधिक लाइन में फैलाने के लिए किया जाता है, किसका? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, drop cap. M S Word में ड्रॉप कैप का उपयोग किसी वाक्य के शुरुआत अक्षर को कैपिटल में इतना बड़ा कर देना कि वह दो या दो से अधिक लाइन से बड़ा हो जाए, ये कहलाता है एम एस वर्ड में ड्रॉप कैप के कारण ये होता है। ठीक है, चलिए, an Excel workbook is a collection of, an Excel workbook is a collection of, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option D, worksheet and charts. चलिए, चैट संक्षेप, चैट संक्षेप में निम्नलिखित का क्या अर्थ है?
तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा मुस्कुराहट। ठीक है, चैट संक्षेप में स्माइली एक इमोजी है, स्माइली एक इमोजी ऐसे करके रहता है, यहाँ ऐसे करके स्माइली एक इमोजी है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है मुस्कुराहट। ठीक, समझ में आ गया। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं इसी समय कल अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।